शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। देश के पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हमेशा करप्शन के बारे में बोलते हैं, हमेशा ही वे करप्शन के खिलाफ रहे हैं और हम भी उनका साथ देते आ रहे हैं। मगर ये बात हम तभी स्वीकार करते तब अपना मतलब हो। कई बार हम सभी अपना काम निकालने के लिए छोटी मोटी चाय पानी देकर उसे बढ़ावा दे रहे हैं, मगर ये कहाँ तक सही है। अब ये देखो, जब भी हम हाईवे पर जाते हैं तो हमेशा किसी एक ट्रक पर आड़े रखे ट्रैक्टर या गाड़ी रखी दिखाई देती है। इससे चालक को ना ही दाएं का दिखता है ना ही बाएं का। बड़ी बड़ी कंपनियां अपने पैसे बचाने के उद्देश्य से आरटीओ के साथ मिलीभगत कर ट्रक चालक के साथ खिलवाड़ कर रही है। इसे रोड पर अपघात होने की संभावना है, मगर इस सब के बारे में ट्रक चालक को कुछ भी पता नहीं रहता है। वे तो रोजी कमाने के लिए और कंपनी के कहने पर चलते हैं।
गाड़ी में तकलीफ हम लोगों को कुछ भी नहीं है। फिर ये माल लोड होगा, वो खाली होगा। लोड हमेशा से हम जब से आए तब से ऐसे ही जा रहा ओडीसी टाइप के जा रहा माल जब से मैं आया। सच्चाई में तो खड़ा जाना चाहिए, अब नहीं जा, कंपनी दे रही क्या कर रही हो कंपनी को मालूम है, हम लोगों को तो कुछ भी नहीं मालूम है इसके बारे में। इसका जो अगर निकलेगी यहाँ से बॉर्डर में एंट्री लगता है, मतलब फाइन कटेगा उसका, सेट पैसा देगा दस हजार दो सौ।
जो लगेगा बात करके निकलेंगे तो सेट देगा का।
हाँ नहीं, एमपी का अलग है, महाराष्ट्र का अलग है, बिहार का अलग है, पावती हर जगह फटेगा।
बिहार पाँच हजार।
यहाँ से वहाँ तक करीब तीस हजार के आसपास लगेगा। और बस जब आरटीओ पुलिस मिलेगा वो अपना एंट्री मांगेगी रास्ते में। जितने जगह है मतलब गाड़ी चल रही है सेठ का तो पैसा लगना है। ये ट्रैक्टर गाड़ी पर लोड है, अंडर लोड है, इसका इसी ट्रैक्टर लदने के कारण ये पैसा ले रही गवर्नमेंट।
अरे अंडर लोड गाड़ी में एंट्री ले रहे हैं।
और वो बोलते हैं कि आप गाड़ी लादे हैं, ट्रैक्टर लोड है आपके पास, अगर माल गाड़ी होता तब ना लगता, अगर ट्रैक्टर लोड है तो पैसा देना पड़ेगा।
इसी सब भी विषय पर अब भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा ट्रक चालक के साथ खड़ी हुई है। Narendra Mishra joint action committee और प्रहलाद अगलाव, इन्होंने केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी से मांग की है इस तरह से ट्रांसपोर्ट बंद किया जाए, इसकी इजाज़त आरटीओ भी नहीं देता है। इसके पहले भी कमेटी की ओर से महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी को इस विषय पर निवेदन दिया गया है।
अभी हमने बीसीएन इन केवल nagpur के चैनल के माध्यम से हमने ये बता रहा हूँ सरकार प्रशासन को, खासकर nagpur के जिलाधिकारी महोदय से मैं निवेदन करना चाहता हूँ, जिस तरह से एक ट्रैक्टरों की अवैध तरीके से लोडिंग की जा रही है, इसमें सबसे पहला खतरा है एक्सीडेंट का। ड्राइवर को साइड नहीं दिखती, लुकिंग ग्लास से नहीं दिखता और जो जाके हादसे का शिकार हो जाता है। छोटी छोटी आम आम बातें में एक्सीडेंट हो रही है, पब्लिक मर रही है और इसमें शासन प्रशासन किसी तरह से ध्यान नहीं दे रही है। कहीं न कहीं ये रैकेट बहुत बड़ा रैकेट है जो इसको संचालन कंपनी कर रही है, महिंद्रा कंपनी कर रही है कि या फिर मोटर मालिक करवा रहे हैं। पुलिस प्रशासन को यहाँ से पूरी देन जा रही है, आरटीओ की देन जा रही है, जो गलत तरीके से गाड़ियाँ चल रही हैं। ऐसी गाड़ियों के लिए हम प्रशासन से निवेदन करते हैं कि उनको रोका जाए या परमिशन ट्रैक्टर ढोने की परमिशन ले, सरकार से परमिशन ले और परमिशन लेके ट्रैक्टर को लोड कराएं। आज एक जितने हादसे हो रहे हैं सिंगल रोड है, सिंगल रोड का मुआयना किया जाए, नागलवाड़ी रोड से सब सिंगल रोड है और सिंगल रोड में सबसे बड़े हादसे हो रहे हैं। इसकी जानकारी हमने महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी को लेटर के माध्यम से दे चुका हूँ, जिसका अभी तक कोई उन्होंने जवाब नहीं दिया और कुछ बताया नहीं। और हम दोबारा अगर ऐसे ही कंडीशन की गाड़ियाँ लोड होगी तो हम लोग धरने प्रदर्शन में करने में मजबूर हो जाएंगे। और हम nagpur जिला प्रशासन से भी मांग करते हैं, महाराष्ट्र सरकार से मांग करते हैं कि इस तरह से गलत तरीके से लोडिंग को रोका जाए और परमिशन देके ट्रैक्टर की लोडिंग कराई जाए। ये कहीं न कहीं मिली भगत है। अभी ड्राइवरों का भी इंटरव्यू लिया गया, ड्राइवर भी बताए हैं भैया हमको कितनी परेशानी होती है, कितनी तकलीफ़ें होती हैं, बॉर्डरों में हमको पैसा देना पड़ रहा है। आज मध्य प्रदेश बॉर्डर में देख लीजिए, महाराष्ट्र बॉर्डर में देख लीजिए, खुले आम एंट्री वसूली चालू हो गई है। nagpur में केंद्रीय परिवहन मंत्री श्री नितिन गडकरी जी बैठे हुए हैं, उनसे भी निवेदन करता हूं कि इस तरह से गलत तरीके से लोडिंग को रोके। अब मध्य प्रदेश है और महाराष्ट्र के अंदर में जो चेक पोस्टों में वसूली चालू है, ये वसूली को बंद करें सरकार। आज।